Hi guys, welcome back to my channel Techno Traders. तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक ऐसी ट्रिक और ऐसा हैक जिसमें हम tradingview का प्रीमियम फीचर यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो जैसा कि हम जानते हैं कि tradingview में हमको indicators ऐड करने होते हैं, जैसे अपने को EMA लगाना है एंड RSI लगाना है या फिर सुपर ट्रेंड लगाना है। तो tradingview का फ्री वाला जो अकाउंट है उसमें वो सिर्फ दो ही इंडिकेटर अलाउ करता है। तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि हम दो से ज़्यादा indicators कैसे ऐड कर सकते हैं एंड उसके साथ बाय एंड सेल अलर्ट भी जनरेट हो सकता है अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से एंड indicators के अकॉर्डिंग। एंड गाइस, अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो please hit that like button, ये वो मुझे मोटिवेट करता है। एंड अगर आपने मेरी ये वीडियो अभी तक नहीं देखी है 5 minute daily strategy and scanner, तो प्लीज़ जाके देखिए। सिर्फ दिन के 5 मिनट स्पेंड करने हैं एंड आप स्विंग ट्रेडिंग में एंट्री ले सकते हो एंड अच्छा पैसा बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा tradingview है और ये tradingview की प्रोफाइल मेरी फ्री है एकदम, कोई प्रीमियम इसमें मैंने प्लान नहीं लिया हुआ है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि मैं अभी कुछ indicators ऐड करता हूँ। यहाँ पे SMA add कर लेते हैं या फिर मूविंग एवरेज ऐड कर लेते हैं। ये देखो, ये एक पहला मूविंग एवरेज ऐड हो गया, इसमें मेरे को फिर से ऐड करना है, सुपर ट्रेंड ऐड करता हूँ। ओके, सुपर ट्रेंड ऐड हो गया। अब दो इंडिकेटर ऐड हो चुके हैं। अब मैं अगर और indicators ऐड करना चाहूँ, सपोज मेरे को एक और EMA add करना है, मूविंग एवरेज, ये देखिए अब ये मुझे यहाँ पे दे रहा है कि मैं सिर्फ दो indicators ऐड कर सकता हूँ करंट प्लान के, बेसिक प्लान के हिसाब से। एंड अगर मुझे इसका प्रीमियम लेना है तो देख सकते हैं आप कितना महंगा है ये, 1000 पर मंथ ऑलमोस्ट, वो भी इसेंशियल, फिर उसके बाद प्लस, उसके बाद 30। तो आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ कि आपको ये सब लेने की कोई ज़रूरत नहीं है एंड आप मोर देन 30 indicators का फ़ायदा उठा सकते हैं फ्री वाले अकाउंट पे। हर कोई इतना अफोर्ड नहीं कर सकता, हाँ कुछ लोग अफोर्ड कर सकते हैं, जो अफोर्ड कर सकते हैं प्लीज़ ये लीजिए, थोड़ा ईजी है, ईजी हो जाएगा। बट हर कोई ये चीज़ अफोर्ड नहीं कर सकता कि हर महीने 1000 रुपये दे रहे हैं tradingview के लिए। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हम कैसे Multiple indicators ऐड कर सकते हैं tradingview के फ्री वाले अकाउंट पे। तो सबसे पहले मैं ये सारे indicators रिमूव कर देता हूँ यहाँ से। सुपर ट्रेंड हो गया ये। अब आप जैसे कि देख सकते हैं कि एकदम क्लियर चार्ट है। एंड अब मैं एक इंडिकेटर ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, DIY custom strategy builder, ये इंडिकेटर का नाम है। मैंने ये इंडिकेटर नहीं बनाया है, किसी और ने बनाया है। मुझे जस्ट इसके बारे में पता चला तो मैंने सोचा आप सबके साथ शेयर करता हूँ। तो ये किसी ने बनाया है, वेब पे करके किसी ने बनाया है एंड इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि उसने क्यों बनाया एंड क्या उसकी स्ट्रैटेजी रहेगी इसके अंदर, ये सब इन्फॉर्मेशन उसने यहाँ पे दे रखी है। तो उसने अपनी स्ट्रैटेजी क्या बनाया है, कैसे बनाया है, वो सब इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देख रखी है। आपकी अगर इच्छा हो तो आप पढ़ सकते हैं। एंड जैसे कि इसने दिया है, with more than 30 indicators available you can select any combination you want, right.
तो इसको मैं बंद कर देता हूँ एंड प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं। एंड सिर्फ इंडिकेटर का नाम जान के ही वीडियो मत बंद कर देना, इतना सिंपल नहीं है, कुछ सेटिंग्स है जो चेंज करनी पड़ती है, मैं आपको वो स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। एंड बाय सेल इंडिकेटर या अलर्ट्स कैसे जनरेट होंगे उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो मैंने ये इंडिकेटर ऐड कर दिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं 3 बॉटम राइट ये वाला एक DIY indicator add हो गया है। अब इसमें काफ़ी सारी एग्जिस्टिंग सेटिंग्स है जो हमको रिमूव करनी चाहिए। तो अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेटिंग्स में यहाँ पे आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है, इनपुट्स में आ गया। अभी सबसे पहले alert signal, long short signal, dashboard, ये तीनों हमको नहीं चाहिए तो ये तीनों हमने यहाँ से हटा दिए। अभी आप अगर देखेंगे थोड़ा हैवी है ये इंडिकेटर, that's why थोड़ा टाइम लगता है। तो देखिए आप ये हट गया यहाँ से। फिर से सेटिंग्स में जाएंगे हम, टाइल में जाना है, यहाँ पे कुछ सेटिंग्स है जो भी हम इंडिकेटर्स ऐड करेंगे उनके रिलेटेड कुछ सेटिंग्स है। तो यहाँ पे मैं बॉक्सेस हटा दे रहा हूँ, टेबल भी हटा दिया है, लेबल और लाइंस मैं रहने देता हूँ, ठीक है। अगर आप अभी देखेंगे कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब हमें चाहिए कि ये लेबल्स भी नहीं चाहिए, यहाँ पे हांगकांग वगैरह दिख रहा है। मैं यहाँ पे सेटिंग्स में जाके लेबल्स भी हटा देता हूँ। ओके, हो गया, लेबल्स हट गए। अगर हमको लाइंस भी हटानी है तो हम लाइंस भी हटा सकते हैं। कुछ इंडिकेटर्स है तो मैं यहाँ पे जाके लाइंस भी हटा देता हूँ, ठीक है। अब इसको हम ओके कर देते हैं। अब आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा अजीब सा दिख रहा है। अब एक और सेटिंग हमको करनी है, यहाँ पे इनपुट्स में जाना है, इसको अनचेक कर देंगे। उसके बाद नीचे जाएंगे, नीचे यहाँ पे अपने को काफ़ी सारी सेटिंग्स दिख रही है, उनको हटा देंगे। Switch board, turn on and off overlay of indicator, तो यहाँ से हम ये सारी सेटिंग्स हटा सकते हैं। अब मैं वापस जाता हूँ स्क्रीन पे, ये आ गया अपना नॉर्मल चार्ट। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं है, राइट। हमने इंडिकेटर तो ऐड कर दिया, बट इंडिकेटर भी हमको अपने हिसाब से ऐड करने हैं, हमको जो रिक्वायर्ड है, राइट। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे सेटिंग्स में जाके, अब हमको कौन से कौन से इंडिकेटर्स चाहिए। अभी ऊपर क्या भूल जाइए, वो मोस्टली अलर्ट जनरेट करने के लिए, बाय एंड सेल के लिए। इंडिकेटर्स का देख लेते हैं पहले। सबसे पहले चलो हमको चाहिए मूविंग एवरेजेस। तो बेसिकली अगर हम फ्री अकाउंट में यूज़ करें तो सिर्फ 2 मूविंग एवरेज लगा पाएंगे एंड उसके साथ फिर कुछ नहीं लगा पाएंगे। बट यहाँ पे अगर मैं मूविंग एवरेज सिलेक्ट करता हूँ एंड यहाँ पे अगर मैं इसको भी चेंज कर देता हूँ, ब्लैक रखते हैं, ठीक है। अब मैंने EMA select कर दिया है एंड यहाँ पे सारे मूविंग एवरेज सिलेक्ट कर लिए, तो इतने सारे मूविंग एवरेज मैं ऐड कर सकता हूँ। मैं बेसिकली मूविंग एवरेज 200 यूज़ करता हूँ एंड 50 यूज़ करता हूँ, तो मैं अभी के लिए ये हटा देता हूँ या फिर आपको डिस्प्ले करने के लिए मैं रख लेता हूँ, ठीक है। मैंने ओके दबाया, आप देख सकते हैं एक साथ 5 मूविंग इंडिकेटर्स ऐड हो चुके हैं, मूविंग एवरेज इंडिकेटर। एंड इसकी सेटिंग्स में जाके हम मूविंग एवरेज इंडिकेटर जो है उसकी सेटिंग्स भी चेंज कर सकते हैं कि EMA चाहिए, SMA चाहिए या क्या चाहिए। तो ये सारी सेटिंग्स यहाँ पे मूविंग इंडिकेटर में हो जाएगी। चलिए अब EMA हो गया, मुझे और कुछ भी चाहिए। मैं समझ लेता हूँ कि मुझे सुपर ट्रेंड चाहिए, ठीक है, सुपर ट्रेंड ऐड कर दिया, मैं दबा देता हूँ ओके। थोड़ी देर में सुपर ट्रेंड ऐड हो जाएगा। ये देखिए, अगर आप देखें ये सुपर ट्रेंड वाली लाइन है।
मैं लगे तो बाकी indicators को थोड़ा हाइड करता हूँ तो थोड़ा विजिबल हो जाएगा, ठीक है। मैं कुछ EMA हटा देता हूँ जो मुझे नहीं यूज़फुल लग रहा है। मैंने यहाँ से हटा दिया, मेरे को सिर्फ 2 EMA use करना है अभी के लिए, एंड मैंने सेव कर दिया। ये इंडिकेटर थोड़ा सा हैवी है तो थोड़ा टाइम लगता है अपडेट होने के लिए। तो देख सकते हैं अभी ये मूविंग एवरेज है 200 एंड 500, 250 वाला, ये अपना सुपर ट्रेंड है। अब सुपर ट्रेंड में भी सेटिंग्स रहती है। आप बोलोगे कि मुझे सुपर ट्रेंड की भी सेटिंग्स करनी है, राइट। कुछ लोग चेंज करते हैं सुपर ट्रेंड्स की वैल्यू, तो कुछ नहीं करना है, सीधे यहाँ पे कंट्रोल F करना है, सर्च करना है सुपर ट्रेंड, ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट सुपर ट्रेंड। अब ये आ गया सुपर ट्रेंड्स की सेटिंग्स। यहाँ पे हम अपना चेंजेस कर सकते हैं सुपर ट्रेंड की सेटिंग में, कुछ भी कर सकते हैं। आपको बाय सेल सिग्नल तो वैसे हमने अभी के लिए ऑफ करके रखे हैं, यहाँ से भी चालू ऑफ कर सकते हैं। चलो सुपर ट्रेंड हो गया। अब हमें और भी कुछ चाहिए indicators. सुपर ट्रेंड के साथ साथ VWAP बहुत लोग यूज़ करते हैं इंट्राडे करने के लिए, ठीक है। VWAP को ऐड कर देता हूँ मैं, एंड VWAP का मेरे को समझ लो कलर दूसरा चाहिए या मुझे कुछ चेंज करना है तो VWAP की सेटिंग्स, VWAP के कुछ चेंज करना है, ऑफसेट वगैरह, बैंड मल्टीप्लायर ऐड करना है तो वो सब कर सकते हैं। एंड मुझे स्टाइल चेंज करना है VWAP का, तो हम यहाँ पे जाके इसको चेंज कर सकते हैं। मुझे बहुत डार्क चाहिए तो मैंने डार्क कर दिया, या फिर मुझे डॉटेड चाहिए तो फिर वो भी कर सकते हैं। मैं इसको डार्क, ज़्यादा ही डार्क हो गया है तो इसको थोड़ा कम कर देता हूँ। ओके, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे VWAP लग गया है। मैं इसको अभी 5 मिनट्स कर देता हूँ या 15 मिनट कर देता हूँ, ठीक है। 15 मिनट हो गया, सारे indicators अपने आप आ जाएंगे। ये अपनी लाइन VWAP की है, ये 200 EMA है, ये 50 EMA है, ये सुपर ट्रेंड है। अब सपोज मेरे को और कोई इंडिकेटर ऐड करना है, इधर नहीं, अपने सेटिंग्स में जाएंगे, नीचे जाके आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे इंडिकेटर, सप्लाई डिमांड जोन है, PSR है, इचिमोकू क्लाउड है, हैकिनाशी है, रेंज डिटेक्टर है, बॉयलिंगर बैंड्स है। स्विंग ट्रेडिंग में मोस्टली बॉयलिंगर बैंड्स बहुत यूजफुल आता है, तो मैं एक बार बॉयलिंगर बैंड भी ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे बॉयलिंगर बैंड ऐड कर दिया। आपको पिवट लेवल्स चेक करने हैं, इंट्राडे में बहुत काम में आता है पिवट लेवल्स, तो पिवट लेवल ऐड कर सकते हैं। मैं बॉयलिंगर बैंड ऐड करके ये देख सकते हैं आप, बॉयलिंगर बैंड ऐड हो गया इसमें। तो इस तरह से आप अपनी खुद की सेट स्ट्रैटेजी या फिर आप जो जिस तरह का इंडिकेटर्स चाहिए उस तरह का इंडिकेटर बना के सेटअप कर सकते हैं। एंड यहाँ जाके अब जब मैं इसको सेव कर दिया, अब जब भी मैं अपना tradingview open करूँगा ये मेरा इंडिकेटर रेडी रहेगा। अगर आपको सपोज ये इंडिकेटर नहीं यूज़ करना है, हमेशा हमेशा आपको उसको क्लोज कर देना है, तो क्लोज करने से पहले सबसे पहले अपनी सेटिंग्स को डिफ़ॉल्ट करके सेव कर लेना चाहिए। सेव एज डिफ़ॉल्ट, ओके। अब मैं इसको रिमूव भी कर देता हूँ, सपोज मैंने रिमूव कर दिया एंड मैं फिर से कभी कल परसों या मुझे जब ज़रूरत पड़ी मुझे ऐड करना है, ठीक है, यहाँ पे क्लिक किया, ये अपना ऐड हो गया एंड वही सेटिंग्स जो पुरानी थी वो अभी यहाँ पर आ गई। तो सबसे इंपॉर्टेंट है अपनी सेटिंग्स बना के अगर आपको रिमूव करना है तो उसको सबसे पहले सेव एज डिफ़ॉल्ट अपने हिसाब से कर लेना। इस तरह के बहुत सारे indicators है यहाँ पे एंड उसकी सेटिंग्स भी है। अभी मैंने बॉयलिंगर बैंड ऐड किया है तो मैं बॉयलिंगर बैंड की सेटिंग्स अगर कुछ करनी है, कंट्रोल F, ये देखो बॉलिंगर बैंड, बीबी ऑसिलेटर, उसकी सारी सेटिंग्स आ गई है। यहाँ पे क्या कर सकते हैं, तो ट्रेंड मीटर की सेटिंग्स है, स्टोकेस्टिक अगर कोई यूज़ करता है तो उसकी सेटिंग्स है, RSI की सेटिंग्स है। यहाँ पे अराउंड 30 indicators है जिसके बेसिस पे हम अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। एंड इनके अलावा और कौन से इंडिकेटर अपन यूज़ करते हैं, वो है वॉल्यूम, ठीक है। तो इसमें जाएंगे, वॉल्यूम लगा दीजिए, आ गया, नीचे वॉल्यूम्स दिख रहे हैं। RSI use करते हैं, RSI भी लगा देता हूँ, ठीक है, RSI भी लग गया। एक ये इंडिकेटर जो बहुत सारे इंडिकेटर्स का कॉम्बिनेशन है, उसके बाद उसके अलावा हम वॉल्यूम, RSI और आपको कुछ और लगाना है तो वो लगा सकते हैं। अब सबसे पहले मैं ये सब रिमूव कर देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, इसमें बाय और सेल इंडिकेटर्स कैसे काम करेगा या फिर बाय एंड सेल अलर्ट्स कैसे जनरेट होंगे उसके बारे में देख लेते हैं, ठीक है। अभी मैं इसको ओके करता हूँ, सब हट गया यहाँ से। Now suppose मुझे सिर्फ कुछ बेसिक चीज़ें चाहिए, EMA चाहिए समझ लो, सुपर ट्रेंड चाहिए, ठीक है। ये मैंने ओके कर दिया तो EMA 2 लग जाएंगे एंड सुपर ट्रेंड एक ऐड हो जाएगा। मुझे बाय सेल अलर्ट जनरेट करना है, राइट। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे स्टाइल में जाके लेबल्स ऑन कर लूँगा और लाइंस ऐड कर लूँगा। ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं मिलेगा अभी यहाँ पे, पर अभी फ़र्क दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे आ गए, ये ऑन कर लेना है, ये ऑन कर लेना है, ये भी ऑन कर लेना है, ठीक है। तीनों ऑन कर लिए। अभी तक हमको कुछ दिख नहीं रहा है कि क्या है बाय और सेल इंडिकेटर, या लोड हो रहा है, 2 मिनट। तो अब ये लोड हो गया। अब ये आपको दे रहा है कि कहाँ आपको शॉर्ट करना चाहिए, कहाँ आपको बाय करना चाहिए, ये आपको इंडिकेट कर दे रहा है। एंड मैंने इसको टेस्ट भी किया है लाइव मार्केट में। अगर आप 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगाएंगे तो यहाँ पे वो एग्जैक्टली यहाँ पे दे देता है कि हाँ गो लॉन्ग। अब ये किस बेसिस पे आ रहा है वो भी हम चेंज कर सकते हैं। कोई किसी को बाय और सेल करना होता है बेस्ड ऑन सुपर ट्रेंड, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे मेन इंडिकेटर डाल दिया हमने सुपर ट्रेंड का। अब सुपर ट्रेंड के बेसिस पे ये बाय और सेल रिकमेंडेशन होगा। और सुपर ट्रेंड की सेटिंग्स चेंज करनी है तो आप जानते हैं कि क्या करना है, सर्च करना है सुपर ट्रेंड, नीचे जाके सेटिंग्स मिल जाएगी। अब ये तो हो गया फर्स्ट इंडिकेटर। अब कंफर्मेशन, हमेशा दो इंडिकेटर का कंफर्मेशन लेना चाहिए। सिर्फ सुपर ट्रेंड के बेसिस पे ही हम बाय सेल नहीं करते। तो अगर आपको उसके साथ साथ कुछ और इंडिकेशन चाहिए, जैसे मैं बोलता हूँ कि 200 EMA के ऊपर होना चाहिए, तो मैंने वो सिलेक्ट कर लिया। फर्स्ट इंडिकेटर जो अपना मेन इंडिकेटर है वो ये है। यहाँ पे आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, RSI हो गया, VWAP हो गया, BB oscillator हो गया, मतलब बॉलिंजर बैंड हो गया। अब ये काफ़ी सारे अराउंड 30 indicators है, ट्रेंड ब्रेकआउट, अब ये हो गया। एंड सेकेंड इंडिकेशन जो अपना कंफर्मेशन रहता है वो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। 2 EMA crossover जो 50 और 200 का क्रॉसओवर होता है वो है या कुछ है, तो यहाँ पे मैंने EMA 200 add कर दिया, ठीक है।
ओके, सो मैंने इस चार्ट को चेंज कर दिया 1 आवर के टाइम फ्रेम पे फॉर बेटर विजुअलाइजेशन, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप सुपर ट्रेंड जैसे ग्रीन हुआ या इसने यहाँ पे लॉन्ग इंडिकेटर दे दिया। अब मैं चेंज कर देता हूँ, सुपर ट्रेंड नहीं चाहिए मुझे भाई, मेरे को मैं I want to buy based on VWAP। Okay, मैंने VWAP select कर दिया, I don't want any secondary indicator, ठीक है, ये चेंज हो गया। अब जैसे ही अपना जो VWAP है उसके बेसिस पे ये बाय और सेल, आप जैसे कि जानते हैं VWAP बहुत फ्लक्चुएट करता है, उस हिसाब से इंट्राडे में ज़्यादा यूजफुल होता है। तो VWAP हो गया। अब VWAP का अगर इंडिकेशन लगाया है तो मैं नीचे से जाके सुपर ट्रेंड हटा देता हूँ एंड VWAP लगा देता हूँ। कुछ सेकंड्स लगेंगे इसको अपडेट होने को। अब जैसे ही VWAP cross होता है तो उसने शॉर्ट का इंडिकेटर दे दिया, जब VWAP ऊपर से नीचे क्रॉस होता है तो बाय का ये दे दिया, ठीक है। इसको अगर हम इंट्राडे के हिसाब से देखेंगे तो मैं 5 मिनट्स में लगा देता हूँ, अच्छे सिग्नल्स देगा ज़्यादा। ये हमारा 200 EMA है, ये 50 EMA है और यहाँ पे ये VWAP ने जैसे ही क्रॉस किया लॉन्ग दिया उसने एंड ऊपर मार्केट। तो इस तरह से आप आसानी से अराउंड 30 indicators यूज़ कर सकते हो बिना प्रीमियम फीचर लिए tradingview का। tradingview का मेरे पास एक और ट्रिक है जिसमें हम मल्टीपल चार्ट्स ला सकते हैं एक सिंगल स्क्रीन पे। उसके लिए भी हमें प्रीमियम फीचर बाय करना पड़ता है। जैसे मेरा अभी ये फ्री अकाउंट है, मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मेरे को दो चाहिए साइड बाय साइड तो ये बोलता है कि no you are not allowed, right. इसका उसका भी मेरे पास एक ट्रिक है, अगर आपको वो ट्रिक चाहिए तो मुझे प्लीज़ बताना कमेंट्स में, हाँ चाहिए, एंड प्लीज़ लाइक बटन दबा देना। अगर इस पर अराउंड 200 लाइक्स आ गए तो मैं शायद उसके लिए भी एक वीडियो बना दूंगा। तो चलिए गाइस, thank you, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। Bye bye.